हेलो बच्चों, आज हम हिंदी के व्याकरण में जो प्रेरणार्थक क्रिया का हमें प्रश्न आता है उसके ऊपर कुछ जानकारी देते हैं। ये बहुत ही आसान है, हम आसानी से कर सकते हैं। अब क्या होता है, इस प्रश्न के उत्तर में जो क्रिया दी जाती है उसका प्रथम प्रेरणार्थक तथा द्वितीय प्रेरणार्थक रूप हमें लिखना पड़ता है। वहाँ पे Mul kriya दी जाती है, वह कर्ता द्वारा की जाती है। यानी Mul kriya कौन सी है? जो कर्ता खुद करता है वो Mul kriya रहती है। क्रिया क्रिया करने वाला खुद कर्ता होता है। अब प्रथम प्रेरणार्थक रूप का अर्थ यह है कि कर्ता खुद क्रिया नहीं करता, कोई दूसरा वह क्रिया करता है। और इसी प्रकार द्वितीय प्रेरणार्थक में क्या होता है कि कर्ता की भागीदारी केवल प्रेरणा देने वाली होती है। अब यह कैसे समझ में आएगा? देखिए, Mul kriya क्या है? जो कर्ता खुद करता है, कर्ता खुद जो क्रिया करता है उसको Mul kriya बोलते हैं। प्रथम प्रेरणार्थक में क्या होता है? कोई दूसरा उस पर क्रिया करता है। और द्वितीय प्रेरणार्थक में क्या होता है? दूसरा तीसरे से क्रिया करवाता है। अब हम कुछ उदाहरण लेंगे तो आपको बड़ी आसानी से ये समझ में आ जाएगा। पहला उदाहरण लेते हैं, सुमन फल खाती है। अब क्रिया किसके द्वारा हुई है फल खाने की? कर्ता के द्वारा हो गई है, जो कि सुमन है। ठीक है, अब दूसरा उदाहरण लेना है, माँ सुमन को फल खिलाती है, यानी क्रिया सुमन से हुई क्या? नहीं, तो क्रिया किससे हुई? माँ से। हाँ, तो कर्ता ने नहीं क्रिया की, माँ से वो क्रिया हो गई है। ठीक है, अब तीसरा उदाहरण, नौकरानी द्वारा माँ सुमन को फल खिलवाती है। यहाँ दूसरा तीसरे से क्रिया करवा रहा है। अब आ गया समझ में? इस प्रकार यहाँ Mul kriya क्या है? खाना। उसका प्रथम प्रेरणार्थक रूप क्या हो गया? खिलाना। और उसका द्वितीय प्रेरणार्थक रूप हो गया खिलवाना। अब जब हमें इस प्रश्न का उत्तर लिखना है तो ऐसे ही नहीं लिखना है, उसके लिए हमें कोष्टक निकालना पड़ता है और कोष्टक में ऊपर लिखना पड़ता है Mul kriya, हेडिंग में आएगा ये Mul kriya, दूसरे में आएगा प्रथम प्रेरणार्थक रूप और द्वितीय प्रेरणार्थक रूप। अब ये जो हमने उदाहरण लिया उसमें Mul kriya के नीचे क्या आएगा? खाना। उसका प्रथम प्रेरणार्थक रूप क्या हो गया? खिलाना। और द्वितीय प्रेरणार्थक रूप क्या हो गया? खिलवाना।
इस प्रकार अगर हम लिखेंगे तो हमें पूरे मार्क्स मिल सकते हैं और इसी प्रकार लिखना ज़रूरी है। कोष्टक निकालना है और उसकी जो Mul kriya, प्रथम प्रेरणार्थक और द्वितीय प्रेरणार्थक रूप हमें लिखने हैं। जब कर्ता दूसरे के लिए काम करता है तब उस क्रिया को हम PRERNARTHAK KRIYA कहते हैं। अब और हम कुछ उदाहरण लेंगे तो आपका सब ये पक्का हो जाएगा। दूसरा उदाहरण यह है, बच्चा दूध पीता है। इसमें कर्ता कौन है? बच्चा। तो अम, क्या कर रहा है वो? दूध पी रहा है। तो क्रिया क्या हो गई? पीना, बराबर है ना। माँ बच्चे को दूध पिलाती है, हाँ, तो क्या हो गया यहाँ पे? प्रथम प्रेरणार्थक पिलाना, और माँ नौकरानी द्वारा बच्चे को दूध पिलवाती है, दूसरे से काम करवा लिया है कर्ता ने, दूसरा तीसरे से काम करवा रहा है, तो इसका क्या मतलब हुआ? हमारा द्वितीय प्रेरणार्थक क्या हो गया? पिलवाना। तो इसका आंसर क्या आएगा? यहाँ तो मैंने कोष्टक नहीं निकाला है, लेकिन आपको निकालना है। Mul kriya के नीचे आएगा पीना, प्रथम प्रेरणार्थक रूप आएगा पिलाना और द्वितीय प्रेरणार्थक रूप आएगा पिलवाना। ठीक है, अब और एक उदाहरण ले लेते हैं। गोपाल कहानी लिखता है। ठीक है, दूसरा क्या है? पिताजी गोपाल से कहानी लिखाते हैं। और तीसरा क्या है? पिताजी शिक्षक द्वारा कहानी लिखवाते हैं। ठीक है, तो क्या हो गया? इसका आंसर कैसे आएगा? Mul kriya क्या हो गई? लिखना। प्रथम प्रेरणार्थक हो गया लिखाना और द्वितीय प्रेरणार्थक हो गया लिखवाना। ठीक है, प्रश्न पत्र में Mul kriya दी जाती है, हमें सिर्फ प्रथम तथा द्वितीय प्रेरणार्थक रूप लिखना पड़ता है। अब कोष्टक करना तो ज़रूरी है और उत्तर लिखना है। अब देखो, मैं कुछ आपको उदाहरण दे देती हूँ तो आप ये ध्यान में रखना और उसके रूप कैसे हो जाते हैं वो भी आपको समझ में आ जाएंगे। अब पहले रो में हम लिख रहे हैं Mul kriya, पहले कॉलम में आएगा, दूसरे कॉलम में आएगा प्रथम प्रेरणार्थक रूप और तीसरे कॉलम में आएगा द्वितीय प्रेरणार्थक रूप। अब Mul kriya है, पहला उदाहरण लेते हैं डरना, तो उसका प्रथम प्रेरणार्थक हो गया डराना और द्वितीय प्रेरणार्थक डरवाना।
दूसरा उदाहरण, करना, कराना, करवाना। तीसरा उदाहरण, दौड़ना, दौड़ाना, दौड़वाना। ठीक है, छिपना, छिपाना, छिपवाना। अब और एक ले लेते हैं, फैलना, फैलाना, फैलवाना। अब इसमें हमें क्या ध्यान में रखना है? तो ध्यान में रखने योग्य बातें ये है कि मूल धातु के क्रिया को अगर आप आ जोड़ोगे, आ आ ये स्वर जोड़ देते हो तो प्रथम प्रेरणार्थक रूप बन जाता है। और अगर वा जोड़कर आएगा तो क्या होगा? द्वितीय प्रेरणार्थक रूप बन जाएगा। और एक ध्यान में रखना है, कुछ धातु का प्रथम तथा द्वितीय प्रेरणार्थक रूप बनते समय स्वर दीर्घ है तो वह क्या हो जाते हैं? ह्रस्व हो जाते हैं। अब उदाहरण ले लेते हैं, जैसे पीना, इसमें पी दीर्घ है तो जब हम प्रथम प्रेरणार्थक करेंगे तो क्या हो गया? पिलाना, तो पी ह्रस्व हो जाता है। जीना, जी दीर्घ है, प्रथम और द्वितीय हो जाने पर जी ह्रस्व हो जाता है। कैसे? जीना, जिलाना, जिलवाना। अब हम कुछ ऐसे ही उदाहरण ले लेंगे तो आप वो ध्यान में रखना और उस हिसाब से दीर्घ का ह्रस्व या कुछ चेंजेस है वो करने हैं। सूखना, सुखाना, सुखवाना। सीखना, सिखाना, सिखवाना। लेटना, लिटाना, ये अलग हो गया इसलिए दिया है। लिटाना, लिटवाना। सीना, सिलाना, सिलवाना। डूबना, देखो दीर्घ है, डूबना, डुबाना, डुबवाना, ह्रस्व हो गया। सोना, अब सोना का क्या होगा? सुलाना, सुलवाना। बैठना, तो इसके दो प्रकार के हो जाते हैं, बिठाना, बिठवाना, ये भी बराबर है, और बैठना, बैठवाना, ये भी बराबर है। तो इस प्रकार Mul kriya लेकर उसका प्रथम तथा द्वितीय प्रेरणार्थक रूप का अध्ययन या प्रैक्टिस हम घर पे कर सकते हैं। इसमें बड़ी आसानी से गुण मिल जाते हैं और बहुत सारे उदाहरण हमने इस वीडियो में आपको दिए हैं, वो भी देखना, उसकी भी प्रैक्टिस करना और ख़ुद भी अगर आप प्रैक्टिस करोगे अलग-अलग तरह के वाक्य लेके तो बड़ी आसानी से आपको गुण मिल जाएंगे। ठीक है, बाय।